हलो फ्रेंज वेलकम बेक टो माई शेनल इस ट्रामे की हिंदी एक्स्प्लिनेशन का पार्ट टू है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं पूरित की अंट सो लोयर को घर बुलाती है और उससे पूछती है क्या कोई तरीका है जिससे ग्रैंट पाकी खोई हुई दिन सोना चाहिए तब इस विल को देखा जा सकता है यानि डेट सेटिफिकेट होना चाहिए इसके बाद हमें दिखाया जाता है लिन और क्लाइट पूरित के साथ उसके विला में रंच कर रहे होते हैं लिन वोश्रूम के बहाने विला के अंदर चाहती है और असिस्टिन में एक दिन मेडियां आती है और साफाई कर जाती है निरा लिन को पूरा विला दिखाती है लिन को विला बहुत पसंद आता है बेसिकली लिन को कुछ दिन रहने की जंगा मिल जाती है लिन निदा से बज़कर विला की खिड़की ओपन कर देती है ता कि सब के जाने के में तुम्हारी कितनी help करती है इसका ध्यान रखना नहीं तो मैं इसे higher कर लूँगा खुछ समझ है नहीं है एक क्लाइंट क्लाइंट को जाने के बार पूरिद लिंग से पूशता है क्लाइन ने क्या कहा था लिंग पूरिद को बताती है वो बोल रहा था तुम्हें मेरी सेर्ड दस गुना बढ़ा देने चाहिए पूरिद लिंग को बोलता है यह बहुत अच्छा मजाग था थोड़ी पागल जैसी हरकते कम ही किय करो और वहां से जाने लगता है लिंग पूरिद को रोबी और बोलती है मेरे पैसे कहा है पूरिद बोलता है क्या बोल रही हो कौन से बिद्व दिलाती है स्ब्सक्राता है तो मुझे क्या सोन्डे के अंड़े देने वाली मुर्गी समझती हो जो एक अंडा भी नहीं छोड़ोगी लेकिन लिन चुप होने का नाम ही नहीं लेती पैसे एड़ करती जाती है पूरित लिन को चुप होने को बोलता है लिन पूरित को बताती है कप्ड़े के पैसे तो देने ही पड़ेंगे Chinese Tradition के कप्ड़े तो मेरे पैसे तो बरबाद हो जाएंगे न कुरित लिन को बोलता है चोह मांट हमारा डिल हुआ था वो मैंने तुम्हें दे दिया है अगर तुम्हें नहीं चाहिए तो वापिस दे सकती हो लिन बोलते है ठीके में रख लेती हूँ बातल तुम कल दे देना पुरित लिन से पैसे ही वापिस ले लेता है और लिन को बोलता है मैं तो टेक्स काटना भूली गया लिन बोलते है तुम ऐसे नहीं कर सकते पुरित बोलता है जब तुमने इतना कमाया है तो थोड़ा वो देश को भी देना चाहिए और पूरित लिंगो बोलता है करनीदा से आकर पैसे ले लेना पैपर वर्ट करके लिंगो पूरित पर गुस्सा आता है पर पूरित नहीं सुनता इसके बाद एंट्री होती है मा की मा की पूरित का करजन ब्रदर है और प्ले बोई भी माक एक लड़की की साथ होटल में होता है तभी उस लड़की का हस्वेंट रूम में आ जाता है माक उसे बचने के लिए पालकनी में छुप जाता है लिन भी इसी होटल में एक लड़की को पैसे वापिस करने आई होती है जिसे उसके फादर ने उधार लिये थे लिंग पैसे वापिस करकर भार आ जाती है तब ही मांक लिंग को देख कर उसे अवाश लगाता है और उसकी हल्प करने को कहता है लिंग मांक को बोलते हैं तुम्हें 5000 देने होंगे तब ही मैं हल्प करूँगी मार्क मान चाहता है लिन मार्क को नीचे उतारने में हेल्प करती है मार्क लिन को बोलता है थेंक्यू मेरी हेल्प करने के लिए मैं तुम्हें 500 रुपे ट्रांसफर कर दूँगा लिन मार्क को बोलता है थीक है मैं दे दूँगा अभी यहां से चलना चाहिए लिन माग को बोलते हैं ऐसे भार जाओगे किसी इन्वाइट करना चाते हो अगले बार किसी लड़की के पार जाने से पहले उसकी हस्बन के बारे में जरूर पता कर लेना लिन माग को अपना जोकर वाला आउन्फिट पहनने के लिए दे देती है माग को लिन पसंद आ जाती है इसलिए अपना कॉंटेक नमबर लिन को शेर कर देता है और उसका कॉंटेक नमबर ले लेता है इसके बार लिन चुपके से विंडो के रास्ते विला में चली जाती है और घर में रहने का पूरा मज़ा उठाती है वहीं दूसरी और माक पूरित को बताता है आज मैं एक लड़की से मिला जो मुझे बहुत पसंद आई वो बागी लड़कियों से बिलकुल अलग है और काफी क्यूट भी है पूरित माक को बोलता है वमेशा हर बार हर लड़की के बारे में ऐसे ही बोलते हो माक बताता है पर इस बार मैं सीरियस हूँ वो फलर्ड करने वाली लड़की नहीं है जिन्दकी भर उसे ध्यान से रखे जाने वाली लड़की है जैसे तुमा आदे लिए पैनी थी पूरे पैनी का नाम सुनकर अपसेट हो जाता है माक पूरित से माफी मांगता है मैं भूल गयाता तुम्हें उसका नाम सुनना पसंद नहीं है पूरित माक को बोलता है इसी बात नहीं है मैं उसका नाम नहीं सुनना चाहता पर अच्छा रहता है अगर कोई उसका नाम मेरे सामने ना ले मेरे जिन्दकी में सकून रहता है मा कूरित को बोलता है एक दिन पैनी को अपनी गलती का ऐसास जरूर होगा उसने तुम्हें छोड़ कर कितनी बड़ी गलती की है और तुम्हें पैनी से भी बैडर लड़की मिलेगी जो तुम्हारे पत्थर जैसे दिल की दिवार तोड़कर सेदा तुम्हारे दिल में बस जाएगी इसके बाद हमें दिखाया जाता है निदा पूरित को लिन की उसके फादर के साथ एक फोटो देती है जो निदा को गिरी हुई मिली होती है पूरित को वो फोटो अंट पिम की फोटो जैसे लगती है क्योंकि फोटो का बैग्गराउंड उससे मिलता जूलता है यानि वो फोटो भी चाइना में खीची गई होती है इसके बाद लिन पूरित के ओफिस पहुंशती है निरा से पैसे लेने निरा लिन को बताती है तो फूरित से नहीं मिल पाओगी क्योंकि वो किसी काम से भार गए है भीन सोचती है अच्छा ही है उससे मिलना कोने चाता है लिन इदा को जूटी हसी के साथ बोलती है कोई बात नहीं निरा लिन को उसके फोटो देती है और पूछती है क्या ये तुम्हारी फोटो है लिन बताती है हाँ निरा लिन से पूछती है फोटो चाइना में ली गई है तो क्या तुम चाइना में रही हो लिन्ग बताती है हाँ इसलिए तुम मुझे चाइनिस आती है और मैं चाइनिस बढ़ाती भी हूँ इसके बाद मार्क लिन्ग से मिलने उसके इंस्टिट्यूट आता है जान लिन्ग चाइनिस बढ़ाती है क्लास खतम होने के बाद लिन माग को बोलती है तुम्हें क्यों आए हो माग लिन को बोलता है तुम्हें टीनर पर साथ ले जाने लिन माग को बोलती है मेरे कप्रे कहा है जो मैंने तुम्हें दिये थे और ये मत बोलना कि तुम भूल गए मांग बताता है वो कार में है मैं भूला नहीं हूँ लिन शोक होकर मांग से पूछ दिये तुम्हारे पास कार भी है इसके बार लिन मांग की महेंगी कार देखकर हैरार हो जाती है क्योंकि लिन को लग रहा था मांग एक मिडल क्लास लड़का है लिन माग से पूशती है सच में ये तुम्हारी कार है मुझे यकी नहीं हो रहा अब समझ में आया उस दिन वो लड़की अपने हजबन को छोड़ कर तुम्हारे साथ क्यू थी तुम इतने रिच हो उसका पागल होना तो बनता ही है और साथ ही हैंसम भी लिन माग को अपने साथ एक स्ट्रीट रेस्ट्रों भी ले कर जाती है माग को वो जगा बहुत पसंद आती है और लिन से पूशता है तुम्हें कैसे पता चला इस जगा के बारे में लिन बताती है ओल्ली स्मार्ट लोगों को ऐसी जगाओं के बारे में पता होता है तो इना बैट कर ड्रिंग करती है लिन पर चड़ आती है उल्टी सीधी हरकते करना शुरू कर देती है माक लिन से उसके घर का एड्रेस पोछता है उसे छोड़ने के लिए लिन माक को एक खाली जगाँ में ले जाती है क्योंके लिन के लिए वही उसका घर है लिन माक को बोलती है देखो मेरा घर कितना बड़ा है माक लिन को बोलता है यहां तो कोई घर नहीं है लिन माक को बोलती है इमेजन करो मा को लगता है लिन ने पी हुई है इसलिए ये सब बोल रही है मा को बोलता है ठीक है मैं Imagine करता हूँ लिन अपने ख्वाबों का घर मा को Imagine कराती है मेरे घर में दो bad room होगे एक kitchen होगी मैं और मैं और मेरे फादर दोनों साथ में रहेंगे लिन का एक ही ड्रीम है अपने फादर के साथ एक घर में रहना माक लिन के सपने के बारे में चान कर लिन को और भी पसंद करने लग जाता है लिन धखकर वहीं सोच आती है माक लिन को किस करने वाला होता है पर नहीं करता और अपने शोल्डर पर लिन का सर रख लेता है इसके बाद हमें धिखाया जाता है लिन पूरित के विला में होती है पूरित भी अंदर आ रहा होता है तब लिन को एक कॉल आता है उसके फादर को गुंडों ने मार दिया है पूरित तरीके से और वो होस्पिटल में है पूरित को भी निदा का कॉल आता है ग्रेन फादर सीरियस है दोनों वहाँ से चले जाते हैं और पूरित को पता नहीं चल पाता लिन उसकी ही विला में रहती है लिन अपने फादर और पूरिद अपने ग्रेंट फादर से मिलने होस्पिटल जाते हैं लिन के फादर की हालत उन लोगों ने की होती है जिन से लिन के फादर ने पैसे लिये थे और चुकाई नहीं वो गुंदे बहुती खतरनाक होते हैं इसलिए लिन अपने फादर को उस कंट्री से बाहर भेशने का डिसाइड करती है जिसके लिए उसे पैसेच चाहिए लिन अपने फ्रेंट टोन को कॉल करती है हेल्प के लिए वहाई दूसरी तरफ पूरित भी उसी होस्पिटल में होता है क्रेंट फादर की बिगड़ी हालत को देखकर पूरित असिस्टन निदा को एक फेक लड़की का इंतिजाम करने को कहता है जो उसके सिस्टर बनने का नाटक कर सके लिन और पूरित बात करते हुए एक दूसरे से टकरा जाते है और दोनों को अपनी प्रॉब्लम का सल्यूशन मिल जाता है इसके बाद पूरित लिन को अपनी फेक सिस्टर बनने के लिए फोंट्राक पर साइन करने को कहता है लिन पूरित से पूछती है क्या तुम शोर हो हमें ये करना चाहिए पूरित बोलता है किस बारे में बात कर रही हो तुम लिन बताती है तुम जूट बोलने जा रहे हो उस इंसान से जिसे तुम प्यार करते हो मैंने अपनी पूरी लाइफ जूट पर बिताई है पूरी जिन्द की जूट ही बोले है पर जिसे मैं प्यार करती हूं उससे कभी जूट नहीं बोला अगर एक जूट किसी के लिए खुशियां ला सकता है तो यह जूट बोलने के लिए मैं तयार हूं नर्वेस होती है पर साइंट कर देती है क्योंकि यह यह एक उप्षन उसके पास है उसके फादर को सेफ करने का लिन पूरिद को ग्रैंट पाउंके ग्रैंट डोटर के बारे में सारे इनफॉर्मेशन देने को कहती है ताकि जूट पकडा ना चाहे पूरिद लिन को अपने खर लेकर जाता है और पीमंड का रूम दिखाता है पूरिद लिन को बताता है चोपी है यहीं है मुझे उनके मैं जादा नहीं पता क्योंकि जब हो यहां से गई थी मैं सिर्फ 5 साल का था लिन पूरिद को बोलती है मैं कोशिश करूंगी ग्रैंट पा को यकीन दिलाने की कि मैं ही उनके ग्रैंट डूटर हूं पूरिद लिन से रिक्वेस्ट करता है यह मेरे लिए बहुत ही इंपोर्ट किसाग आप तब तब कि लिसारं के बाइब भी बाइब